नमस्कार, welcome, बहुत स्वागत है आपका आश्रम यूट्यूब चैनल पर। आज के अंक में हम जानेंगे कि जीवन में सुख प्राप्त होगा या नहीं होगा। विशेषकर उम्र निकलने के बाद जीवन में सुख प्राप्त होगा, क्योंकि जब तक व्यक्ति 50 या 60 के रहते हैं वो कार्य कर सकते हैं और अपने लिए सब कुछ जमा कर सकते हैं, लेकिन उसके बाद उन्हें सपोर्ट की आवश्यकता होती है। तो सुख प्राप्त होगा या ना होगा। जब सुख की बात करते हैं तो हमें दो तीन चीज़ों पर ध्यान देनी चाहिए। आपकी जो लाइफ लाइन होती है, लाइफ लाइन के यदि अंतिम समय में यहाँ पर कुछ रेखाएं आपको दिखती होगी, यहाँ दो तीन भागों में बंटती हुई, यदि ये दो तीन रेखाएं दिख रही है तो इसका अर्थ क्या है? एक तो ये दिखलाता है कि आपके पास दूर का धन, दूर की यात्रा, पहली बात। दूसरा है कि आपके लाइफ में सपोर्ट, मजबूती को भी दिखलाता है और पैतृक संपत्ति होना, इस प्रकार की भी चीज़ों को दिखलाता है। लेकिन जब यही रेखा कुछ इस प्रकार से आपका बन बट जाए कि ऐसा लगे कि कई भागों में इस प्रकार से पतली पतली बढ़ते चली जा रही है, इस प्रकार से, इस प्रकार से, तो यह क्या होता है? अब ये रेखा यहाँ पर पॉजिटिव नहीं, ये निगेटिव सिंबल माना जाता है, अर्थात माना जाता है कि ये आपके लिए समस्या उत्पन्न कर सकती है। किस प्रकार की समस्या? चूँकि ये जीवन रेखा पे बनती है तो जीवन से संबंधित उम्र के कब उम्र की गणना करते हैं तो यहाँ से यहाँ तक टोटल जो है सौ वर्ष की आयु मानी जाती है शास्त्र के अनुसार। तो यदि हम गणना करें तो पैंसठ सत्तर के बाद इस प्रकार की रेखाओं का बनना, अर्थात आपके जीवन शक्ति में हरासमेंट, जीवन शक्ति का कम पड़ना, जीवन में ऊर्जाओं का कम पड़ना, इस प्रकार की चीज़ों को दिखलाता है। जो ये बतलाता है कि आपको स्वास्थ्य संबंधी समस्याएं, शारीरिक कमजोरी इत्यादि हो सकती है, जिसके कारण आपके जीवन में स्वास्थ्य संबंधी सुख की कमी होगी। शरीर कमजोर हो सकता है, सुख की कमी, इस प्रकार की चीज़ें ये दिखलाती है। अब आइए दूसरी तीसरी चीज़ें हम कहाँ से देखते हैं। अब तो ये हो गया लाइफ संबंधी सुख। अन्य सुख के लिए हमारा शुक्र बहुत महत्वपूर्ण होता है, शुक्र पर्वत। सुख कितना प्राप्त होगा आपके जीवन में? सुख बहुत तरह का होता है, अच्छे घर का होना, धन संपत्ति का होना, पत्नी अच्छी होना, गाड़ी बंगले, अच्छे रहन सहन, खान पान, भोग विलास, ये सारी चीज़ें सुख की चीज़ें होती है। और शुक्र सुंदरता का भी कारक होता है। तो यदि शुक्र पर्वत आपका अच्छा है, साफ सुथरा है, क्लियर है और ये पर्वत उठा हुआ है, तो जीवन में आपको सुख प्राप्त होगा। यदि यहाँ पर किसी प्रकार के निगेटिव चिन्ह है, जाल है, तो ये आपके जीवन में सुख में समस्या उत्पन्न करेगी, ये आपको मानकर चलना चाहिए। अब आइए नेक्स्ट होता है कि उम्र की गणना के अनुसार जब देखें तो हमारी हथेली में एक होती है भाग्य रेखा, यहाँ से इस प्रकार से निकलती है, ये शनि में जाती है।
तो सुख का एक महत्वपूर्ण कारण है आपके पास धन का होना। यदि जीवन में धन, चूंकि वर्तमान समय में क्या हो गया है कि धन सर्वोपरि हो गया है और है भी, भौतिकवादी जीवन है, भौतिकवादी सुख वाले जीवन में धन सर्वोपरि है। यदि आपके पास धन है तो आप धन से बहुत कुछ तो हर शत प्रतिशत नहीं, लेकिन लगभग नाइन्टी प्रतिशत चीज़ें आप धन से सॉल्व कर सकते हैं आज के समय में। तो धन एक महत्वपूर्ण, यदि आपके पास धन रहता है तो एक तरह से लोगों को लगता है कि उन्हें सुख प्राप्त हो सकता है, हंड्रेड परसेंट नहीं, लेकिन धन से भी सुख होता है, क्योंकि मन की निश्चिंता होती है। तो धन के लिए भाग्य रेखा का अच्छा और मजबूत होना आवश्यक है। अब है कि उम्र के अंतिम पड़ाव में, बुढ़ापे में सुख होगा या नहीं होगा, तो ये आपकी भाग्य रेखा बताएगी किस प्रकार से। भाग्य रेखा यदि अंतिम क्षण, यदि ये हृदय रेखा हमारी हथेली में, ये हृदय रेखा होती है, ये मस्तिष्क रेखा होती है। आइए मैं कलर चेंज कर देता हूँ। और भाग्य रेखा यदि इस पर्व में है, यहाँ से शुरू हुई, यहाँ लास्ट तक पहुँची, अर्थात शनि तक पहुँच गई, तो यह है कि पूरे जीवन आपका धन का फ्लो होते रहेगा, पूरे लाइफ में धन के फ्लो को दिखलाता है। लेकिन कभी-कभी हमने देखा है बहुत सारे हथेली में कि ये भाग्य रेखा यहाँ से यहाँ तक ही दिखती है, इस क्षेत्र पर कहीं कोई रेखा नहीं है, अर्थात उम्र के इस पड़ाव में धन हीनता का सामना करना पड़ सकता है। मतलब आपके पास धन का फ्लो कम हो जाएगा, जीवन में कम पैसे आएंगे। तो ये धन का फ्लो कम होना अर्थात कई तरह की समस्याओं को जन्म दे सकता है। क्योंकि धन रहता है तो लोग उससे अपने रहन सहन, खान पान, स्वास्थ्य संबंधी जितने भी तरह के चीज़ें हैं वो धन से ही होता है। तो यहाँ पर यदि dhan ki Rekha नहीं होती है, आपकी शनि पर यहाँ रुक जाती है, शनि पर कोई रेखा नहीं है, तो धन का फ्लो नगण्य माना जाता है। ऐसे स्थिति में आपके उम्र की कैलकुलेशन करें तो हृदय रेखा के बाद ये लगभग 55 वर्ष के आसपास माना जाता है, 55 से 56 वर्ष। तो 55 से 56 के बाद यदि यहाँ पर रेखा है किस प्रकार से, तो ये रेखा यदि यहाँ है तो 55 वर्ष से ऊपर मानी जाएगी, ये 80-85 तक मानी जाएगी या 100 तक। तो यहाँ पर रेखा है तो इस उम्र में धन का फ्लो होगा, यदि रेखा नहीं है तो धन का फ्लो बहुत कम होगा, अर्थात आपके लाइफ के इस पड़ाव में 60 वर्ष के बाद धन संबंधी समस्याएं आपके साथ उत्पन्न हो सकती है और होगी। तो एक सुख का दो तीन चीज़ हम देख लिए कि लाइफ लाइन में यदि अंत में कई ब्रांच है तो ये सुख की कमी को दिखला रहा है, यदि ब्रांच नहीं है तो ये अच्छा है। और आपका भाग्य रेखा यदि यहाँ तक है तो आपके पास धन संबंधी समस्या बुढ़ापे में आ सकता है। तो बुढ़ापे में सुख के लिए क्या चाहिए? पहला है स्वास्थ्य। आपका यदि हेल्थ सही रहेगा तो हेल्थ के लिए हमें इस भागों को देखना चाहिए, हेल्थ को निरूपित करता है। ये क्लियर है अंत में, इस भाग के अंत में, अर्थात आपका यहाँ स्वास्थ्य संबंधी समस्या नहीं आने वाला है, ये मान के हमें चलना चाहिए।
यहाँ पर यदि भाग्य रेखा मौजूद है तो अर्थात धन संबंधी समस्या आपको बुढ़ापे में नहीं आएगी और यहाँ से सुख प्राप्त होगा। अब आइए हृदय रेखा पे, चूँकि हृदय रेखा हमारी बहुत कुछ कहती है। हमारी हृदय रेखा यहाँ से निकलती है, कुछ इस प्रकार से चलती है। हृदय रेखा की बनावट आपके हृदय के गतिशीलता को भी दिखलाती है। यदि हृदय रेखा क्लियर, साफ सुथरी और पतली स्पष्ट है तो अर्थात आपका हृदय पूरे उम्र अच्छे से वर्क करेगा। लेकिन हृदय रेखा यदि जंजीरदार है, लहरदार है, अर्थात आपका हृदय अच्छे से वर्क नहीं कर रहा है या उम्र के उस पड़ाव में ये आपको हृदय संबंधी समस्या, ब्लड प्रेशर होना, ब्लड का फ्लो सही से नहीं होना बॉडी में, इस प्रकार की चीज़ें दिखलाती है, तनाव होना, बहुत तरह की चीज़ें दिखलाती है। हृदय रेखा यदि अत्यधिक मोटी और गहरी है तो ये अच्छी नहीं मानी जाती है। ऐसे लोगों को हृदय संबंधी व्याधि होने की संभावना रहती है। अब आइए मस्तिष्क रेखा भी बहुत कुछ कहती है। हमारी मस्तिष्क रेखा यहाँ से निकलती है। मानसिक शक्ति और मानसिक संतुलन के लिए एक अच्छी मस्तिष्क रेखा का होना अति आवश्यक है। अब बुढ़ापे में आपकी मस्तिष्क रेखा कितना वर्क करेगी ये इसकी एक लंबाई पर भी निर्भर करता है। एक लंबी और स्पष्ट है अर्थात ताउम्र आपकी मस्तिष्क उर्वर रहेगी और अच्छा उपयोग आप इसका कर सकते हैं। अब है कि मस्तिष्क रेखा यदि अत्यधिक झुक के ये चंद्र में चली जाती है तो ये एक और यहाँ पर एक सम, यहाँ पर इस प्रकार से क्रॉस बनता है तो उम्र के बढ़ने के साथ साथ ऐसे लोगों को मानसिक संबंधी रोग होने की संभावना रहती है। अर्थात भूलने की बीमारी, अत्यधिक बोलने की आदत, कुछ याद ना रहना, भूल भूल से जाना, बहुत तरह का है, उन्माद पागलपन तक को दर्शाता है यदि क्रॉस बनता है इस प्रकार से चंद्र पर और मस्तिष्क रेखा के अंत में, तो ये भी बिल्कुल आपके बुढ़ापे के लिए अच्छा नहीं माना जाता है। तो हथेली, हमारी हथेली में इस भाग में ये हमारी होती है लाइफ लाइन, और लाइफ लाइन से एक रेखा कुछ इस प्रकार से बुध पर्वत की ओर जाती है। शास्त्र में इस रेखा को स्वास्थ्य रेखा के नाम से भी जाना जाता है, हालांकि इसे व्यापार की रेखा या स्वास्थ्य रेखा के कहते हैं, लेकिन ये सभी जातक के हथेली में नहीं मिलती। यदि ये हथेली में नहीं है तो ये अच्छी भी बात है, लेकिन व्यावसायिक क्षेत्र के लिए ये इतनी उचित नहीं है। आइए हम बात करें, यदि ये रेखा इस प्रकार से इस प्रकार से हो तो यह भी दर्शाता है कि आपको स्वास्थ्य संबंधी समस्याएं उत्पन्न हो सकती है। यह रेखा बिल्कुल क्लियर है तो स्वास्थ्य संबंधी समस्याएं उत्पन्न नहीं होगी। यदि ये रेखा टूटी फूटी हो, लहरदार हो, जंजीरदार हो, इस पर दुई बना हो, इस प्रकार से बनती है तो यह दर्शाता है कि आपको जीवन में स्वास्थ्य संबंधी समस्याएं होगी। ये रेखा पूरी अगर टूटी फूटी लहरदार है तो पूरे लाइफ में समस्या होगी, इस प्रकार की चीज़ों को ये दर्शाता है।